हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? यार, क्या आपने कभी ऐसे सूजी का हलवा ट्राई किया है? तो मैं आज बिल्कुल नई रेसिपी बताऊंगी सूजी के हलवा बनाने की, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बन भी जाता है, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो इसके लिए सबसे पहले चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी के लिए मैंने आधा ग्लास पानी लिया है और इस पर मैंने दो बड़े चम्मच चीनी डाली है। और इसके बाद मैं इस पर थोड़ा सा डालूँगी इलायची पाउडर, ठीक है। और इन सबको सिर्फ दो मिनट के लिए उबालना है, मतलब ज़्यादा नहीं उबालना, बस जैसे चीनी अच्छे से घुल जाएगी तो इसको दो मिनट के लिए उबालेंगे और बंद करके गैस साइड रख देंगे। यार रेसिपी अच्छी है, आप लोग भी ट्राई कर लेना और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो देखिए चाशनी उबल रही है, बस इसको मीडियम फ्लेम में उबालना है, बहुत ज़्यादा नहीं तो उबल गई है। अब इसको साइड में रख दूँगी। इसके बाद एक कढ़ाई लूँगी मैं और इस पर मैंने एक बड़े चम्मच घी डाला है। बहुत ज़्यादा मैं नहीं बना रही हूँ, इसलिए मैंने बस एक ही चम्मच घी डाला, मैं थोड़ा सा बनाऊँगी। अब मैं इस पर दो तीन चम्मच सूजी डालूँगी। सूजी मैंने नॉर्मल ही लिया है, मतलब जो मैं डेली यूज करती हूँ घर पे। तो जैसे ही घी देखिए गर्म हो गया, अच्छे से पूरा पिघल गया है, तो अब इस पर मैं दो से तीन बड़े चम्मच सूजी डालूँगी और इसको दो मिनट के लिए बस भूनूंगी, ज़्यादा नहीं। गैस को मैंने बिल्कुल मीडियम फ्लेम में रखा है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखा है। तो सूजी मैंने डाल दी। अब मैं इसको लगातार चलाती रहूँगी बस दो तीन मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं, मतलब सूजी का कलर चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही भूनना है। यार मेरी और भी रेसिपी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं, जो बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाया है। और रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो देखिए भूजी मतलब सूजी मैंने अच्छे से भून रही हूँ, उसको दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं भूनूंगी। और चाशनी जो मैंने बनाई थी वो भी साइड में रखी है, तो वो भी गर्म ही होगी, मतलब गर्म ही चाशनी इस पर डालना है, ठंडी नहीं डालना है, ठीक है। तो सूजी के देखिए मैंने कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, सूजी अच्छे से भून गई है बिल्कुल, मतलब जैसा कलर था वैसे ही है, वाइट ही कलर रखना है इसको। तो अब मैं इस पर जो मैंने चाशनी बनाई थी वो डालूँगी। चाशनी सारी ही डाल दी मैंने, क्योंकि मैंने उतनी ही चाशनी बनाई थी। अब इसको चलाते रहेंगे लगातार, गैस को मीडियम ही रखेंगे, तेज़ नहीं रखेंगे, ठीक है। तो आप लोग भी ट्राई कर लेना यार, सच में ये खाने में बहुत टेस्टी था और बहुत जल्दी बन भी जाता है, इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। अब इसको लगातार चलाते रहूँगी मैं, मतलब जब तक चलाना है, जब ये पूरा एकदम से गाढ़ा ना हो जाए। तो देखिए एकदम से गाढ़ा हो गया है। अब इस पर एक और बड़े चम्मच मैं घी डालूँगी, इससे टेस्ट और ही बढ़िया हो जाएगा। तो मैंने देसी घी यूज किया, घर का बनाया हुआ, आप लोग कोई भी घी डाल सकते हैं, नहीं। तो मैं अब इस पर एक बड़े चम्मच घी डालूँगी और इसको अच्छे से चला लूँगी, मतलब दो तीन मिनट तक इसको अच्छे से एकदम से लो फ्लेम में पकाऊंगी, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है गैस, नहीं तो पूरी लग जाएगा। और इसको तब तक पकाऊंगी मैं जब तक मतलब पैन को छोड़ ना दे, स्टिकी ना हो, ठीक है।
तो अच्छे से पका लिया है मैंने ये। देखिए एकदम उसको पैन को ये छोड़ दिया है मतलब अब पक गया हलवा मतलब खाने के लिए रेडी हो गया, ठीक है। देखिए बन गया बिल्कुल मेरा हलवा। ये मैं हमेशा ही बनाती रहती हूँ, जब भी मेरे को मीठा खाने का मन होता है तो मैं यही बना लेती हूँ, जल्दी से बन भी जाता है। तो आप लोग भी ट्राई करना। तो अब मैं इसको एक प्लेट में निकालूँगी सारे हलवे को। देखिए कलर बिल्कुल अच्छा ही दिख रहा है इसका और खाने में तो सच में टेस्टी था। तो सारा हलवा को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया और फिर मैंने थोड़े से बादाम डाल दिए थे पतले पतले काट के। आप चाहे तो जो भी आप काजू भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स है आप उसको डालें और खाएं और इन्जॉय करें। सच में यार ये बहुत टेस्टी है, तो आप लोग भी ट्राई कर लेना और सब्सक्राइब कर देना, कमेंट भी करना। Okay bye.